Subscribe कीजिए सिंपल एंड Easy Classes को और स्टडी से जुड़ी अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाइए।
Hello viewers, welcome to Simple and Easy Classes. आज की वीडियो MjpRU के स्टूडेंट्स यानी कि महात्मा ज्योतिबा फूले रोहिलखंड विश्वविद्यालय के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। आपको पता है कि B.A के स्टूडेंट्स बहुत ही बड़ी मात्रा में अपने रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे थे, साथ ही साथ और कोर्सेज़ के भी रिजल्ट्स आना बाकी थे। तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है क्योंकि आपका रिज़ल्ट आ चुका है और आप अपना रिज़ल्ट साइट पर जाकर देख सकते हैं। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपना रिज़ल्ट कैसे देख सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि B.A के साथ साथ जितने भी बचे हुए रिजल्ट थे वो सभी आ चुके हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करना ना भूलें। सबसे पहले आपको साइट पर जाकर MjpRU fill कर देना है। MjpRU fill करने के बाद आप यहाँ पहुँच जाएंगे। फिर आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा ये MjpRU, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। जैसे ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा आपको इसमें नीचे आ जाना है। यहाँ स्टूडेंट्स कॉर्नर में आपको नीचे जब आप आएंगे तो आप यहाँ देख सकेंगे कि यहाँ रिजल्ट दिया हुआ है। आपको इस रिजल्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ मेन एग्जामिनेशन एग्ज़ाम रिजल्ट 2020 दिया गया है। आपको इस पर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि आपके कौन-कौन से रिजल्ट्स यहाँ पर आ चुके हैं। आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ 28/10/2020 दिया गया है, यानी कि आज ही की डेट दी गई है। और यहाँ आप देखेंगे कि B.A second year, B.A third year, B.Sc second year, B.Com first year, B.Com second year, B.Com third year और B.Sc third year, यानी कि जितने भी रिजल्ट हैं वो सभी घोषित कर दिए गए हैं। और आपको पता है कि पहले सारे रिजल्ट घोषित कर दिए गए थे, सिर्फ B.A second year का रिजल्ट और B.A third year का रिजल्ट छोड़कर। साथ ही साथ B.Sc second year का रिजल्ट भी नहीं आया था, तो अब वो सभी रिजल्ट आ चुके हैं। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ एक इंटरफेस खुलेगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एंटर रोल नंबर का ऑप्शन दिया गया है और एंटर रोल नंबर के बाद आपको यहाँ अपना जो भी कोर्स है उसे सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप B.A पार्ट वन के हैं या B.A पार्ट थर्ड के हैं, B.A पार्ट सेकंड के हैं, तो आप यहाँ कोई भी कोर्स सिलेक्ट करके फाइंड रिजल्ट पर क्लिक कर देंगे तो आपका रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। और अगर आपका रोल नंबर किसी भी कारण से खो गया है तो आप यहाँ पर नेम फिल करके, सेमेस्टर फिल करके या कोर्स फिल करके फाइंड रिजल्ट पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने आपका रिजल्ट आ जाएगा। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। स्टडी और एग्जाम न्यूज़ से जुड़ी सभी इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को Subscribe करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। Thank you.